एग्जाम्स का हो चुका है आगाज, लाखों एस्पिरेंट से रणभूमि है तैयार। अब योद्धाओं के सर सजेगा ताज, क्योंकि हो चुका है सिलेक्शन का शंखनाद। जी हां दोस्तों, अब तैयारी होगी टेस्टबुक सुपर कोचिंग के साथ, जहां आपको मिलेगा अप टू 90% ऑफ। 7 और 8 जून को होगा सिलेक्शन का शंखनाद सेल। तो अगर आप SSC, banking, teaching, EPFO, UPSC, state PSC, UGC NET, CSIR NET, AEJEE, GATE और डिफेंस जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाइए।
Hello and welcome to Testbook super coaching. हाल ही में आरबीआई ने जेई यानी जूनियर इंजीनियर की पोस्ट लिए एक शॉर्ट नोटिस जो है वो रिलीज किया था। इसका डिटेल नोटिफिकेशन जो है बहुत जल्द आने वाला है। इसमें जूनियर इंजीनियर सिविल और इलेक्ट्रिकल की वैकेंसीज की बात की गई थी। इसमें 35 वैकेंसीज जो हैं वो आने की बात कही गई है। तो देखिए, जब नोटिफिकेशन जो है वो शॉर्ट नोटिस हमारा आ चुका है, अब यहाँ पर बात करनी है हमें कि भाई एग्जाम पैटर्न और सिलेबस क्या रहेगा। तो अगर हम पुराना नोटिफिकेशन उठा के देखेंगे तो उसके हिसाब से हम यहाँ पर एग्जाम पैटर्न और सिलेबस जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले जितने लोग इस वीडियो को देखना शुरू कर चुके हैं, एक बार सेशन को शेयर जरूर कर दें ताकि आपके जो बाकी साथी हैं उन तक ये सेशन, ये वीडियो पहुंच सके। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, ये मैंने पुराने जो पिछले साल का नोटिफिकेशन है उसका जो है ये एग्जाम पैटर्न उठाया है। ऑलमोस्ट सेम यही रहने वाला है जहां तक चांसेस हैं। तो इंग्लिश के 50 सवाल 50 नंबर के आते हैं। इंजीनियरिंग डिसिप्लिन का पेपर 1 जो है 40 सवाल आते हैं 100 नंबर के। पेपर 2 में भी आपके इंजीनियरिंग डिसिप्लिन के 40 सवाल आते हैं 100 नंबर के। फिर आपके जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के 50 सवाल आते हैं 50 नंबर के। टोटल 180 सवाल आपके आते हैं 300 नंबर के और 150 मिनट का आपको टाइम मिलता है। 150, ढाई घंटे का समय आपको मिल रहा है। Separate time for each section, यानी सेक्शनल टाइमिंग रहेगी, हर सेक्शन के लिए आपको अलग अलग टाइम जो है वो दिया जाएगा। क्लियर है? तो 180 क्वेश्चंस, 300 मार्क्स और आपको ढाई घंटे का यानी 150 मिनट का समय मिलने वाला है। अब इन चारों सब्जेक्ट का सिलेबस जानते हैं। ठीक है, इंग्लिश में देखिए आपका क्या क्या आता है। रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन आएगा, फिलर्स आएगा, क्लोज टेस्ट जो है उस पर सवाल आएंगे, जंबल पैराग्राफ या पैराजंबल जो भी है आपको बोलना है बोल सकते हैं, उन पर सवाल आते हैं। टेंस पर बेस्ड क्वेश्चंस आपके आएंगे, एडजेक्टिव, एडवर्ब और प्रीपोजिशंस, इन पर आपको सवाल देखने को मिलेंगे। आपको सेंटेंस कंप्लीट करने होंगे, पैराग्राफ जो है वो कंप्लीट करने को मिलेंगे, एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, होमोनिम्स ये आपके आएंगे। फिर उसके बाद देखिए आपके जो ग्रामेटिकल एरर्स हैं उनको ठीक करने पर जो है वो क्वेश्चन आपके आएंगे, उनको ठीक करना होगा आपको। ये आपका इंग्लिश का सिलेबस रहेगा। फिर आपका रीजनिंग में डीआई आएगा यानी डाटा इंटरप्रिटेशन जो है वो आपको देखने को मिलेगा। ब्लड रिलेशन पर बेस्ड क्वेश्चंस आपके एक दो आएंगे, स्लॉग पर बेस्ड एक दो क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, कोडिंग डिकोडिंग पर आपको सवाल देखने को मिलेंगे, डायरेक्शंस बेस्ड क्वेश्चंस जो है वो आपके आएंगे, नॉन वर्बल सीरीज जो है वो आपकी आएगी, क्लॉक एंड कैलेंडर्स पर बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, नंबर रैंकिंग डिसीजन मेकिंग पर बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, एनालॉजी आपकी आएगी, स्टेटमेंट एंड आर्गुमेंट्स पर बेस्ड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, अर्थमेटिकल रीजनिंग आएगी, अल्फाबेट सीरीज आएगी, सिटिंग अरेंजमेंट और पजल्स, इन पर आपको क्वेश्चंस जो हैं वो देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आपका जो सिविल का पेपर वन एंड पेपर टू है उस पर आपके कौन कौन सवाल आएंगे। सबसे पहले आपका जो बिल्डिंग मटेरियल्स है उन पर बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे। जो आपके बिल्डिंग मटेरियल पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि आपके फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज जो हैं उन पर आपके सवाल आते हैं। फिर आपके क्लासिफिकेशन हो गया, स्टैंडर्ड टेस्ट जो है वो आपके हो गए, ये सारे क्वेश्चंस आपके आते हैं। ठीक है, बिल्डिंग स्टोन्स हैं आपका, सिलिकेट बेस्ड मटेरियल्स हैं आपके, सीमेंट है, टिम्बर है, वुड बेस्ड प्रोडक्ट्स हैं, ये सारे आपके आते हैं। फिर एस्टिमेटिंग आपका इसमें कॉस्टिंग हो गया, वैल्यूएशन हो गया, आपका ग्लॉसरी हो गया, technical terms, analysis of rate, method of unit measurement हो गया, आइटम ऑफ वर्क हो गए, अर्थ वर्क हो गया, ये सारे क्वेश्चंस आपके boundary wall, brick, building, water tank, इन सब पर क्वेश्चंस आपको आएंगे। फिर आपका आएगा कॉस्टिंग, ठीक है, कॉस्टिंग एंड एवोल्यूशन आपका आएगा। उसके बाद आपका आएगा सर्वेइंग। फिर देखिए सर्वेइंग के प्रिंसिपल, सबसे पहले आपको सर्वेइंग की जो प्रिंसिपल है वो पता होना चाहिए। Measurement of distance, chain, surveying, work of prismatic, compass, compass, ये सारे क्वेश्चंस आपके जो हैं आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, कंटूर मैप हो गया आपका, टेम्परेरी एंड परमानेंट एडजस्टमेंट हो गया, डम्पी लेवल का, ये सब आएंगे। फिर आपका सॉइल मैकेनिक जो है वो आएगा, सॉइल का ओरिजिन, फे, फेज डायग्राम हो गया, डेफिनेशन, वॉइड रेशियो हो गया, पोरोसिटी हो गया आपका, डिग्री ऑफ सैचुरेशन हो गया, वाटर कंटेंट, ये सब आपके आएंगे। ठीक है, फिर आपका हाइड्रोलिक्स पर बेस्ड क्वेश्चंस जो हैं वो भी आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें फ्लूइड प्रॉपर्टीज हो गए आपके, हाइड्रोस्टेटिक हो गया, मेजरमेंट ऑफ फ्लो हो गया, ये सारे क्वेश्चंस जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग आपका जो है वो आएगा। उसके बाद आपका जो है environmental engineering, theory of structure जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। Concrete technology, RCC design, steel design, इन पर बेस्ड क्वेश्चंस आपके आएंगे। फिर आपका इलेक्ट्रिकल पे आते हैं, पेपर वन पेपर टू इलेक्ट्रिकल का क्या रहने वाला है वो एक बार देख लेते हैं। ठीक है, बेसिक ऑफ इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग आएगा, lighting design of office areas जो है उस पर बेस्ड क्वेश्चंस आपके आएंगे, transformer, working principle, protection type, preventing maintenance, इन सब पर सवाल आएंगे। पंपिंग पर बेस्ड क्वेश्चंस आपके आएंगे, जो पंपिंग सिस्टम है उस पर क्वेश्चंस आएंगे। अलग अलग तरह की जो मोटर्स होती हैं उन पर आएंगे, अलग अलग तरह की जो स्टार्टिंग मेथड्स हैं अलग अलग मोटर्स के उन पर सवाल आएंगे आपके। सब स्टेशन डिजाइन, लेआउट जिसमें आपका डीजी सेट इंस्टॉलेशन वगैरह जो है शामिल रहेगा उस पर सवाल आएंगे। अर्थिंग कितने प्रकार की होती है, टेस्टिंग, लाइटनिंग अरेस्टर, ये सब पर बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे आपके। एयर कंडीशनिंग और रेफ्रिजरेशन की जो बेसिक नॉलेज है आपको पता होनी चाहिए। इन्वर्टर है आपके, रेक्टिफायर्स हैं, यूपीएस सिस्टम है, इन पर बेस्ड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे।
एनर्जी कन्वर्जन टेक्निक्स जो है उन पर बेस्ड क्वेश्चंस आपके आएंगे। फिर आपका एलटी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हो गया, केबलिंग हो गया, इंटरनल वायरिंग सिस्टम जो है उन पर सवाल आएंगे, पैनल डिजाइन और फॉल्ट फाइंडिंग जो है उन पर क्वेश्चंस आएंगे, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस हो गए उन पर भी क्वेश्चंस आपके आएंगे, आपके इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन पर बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, आपके basics of elevators design, electrical safeties, protection controller, इन पर क्वेश्चंस आएंगे, सीसीटीवी के जो बेसिक्स हैं आपके उन पर सवाल आएंगे, fire and smoke alarm system पर सवाल आएंगे, यूपीएस पर बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल्स जो है उन पर भी बेस्ड क्वेश्चंस आपके आएंगे। तो ये सारे क्वेश्चंस आपके आने वाले हैं RRB JE में, ठीक है। तो ये आपके RRB JE का जो है पूरा एग्जाम पैटर्न सिलेबस जो है हमने डिस्कस कर लिया है। और अब तैयारी कैसे करनी है, तो आप किसी भी AE JE लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सुपर कोचिंग आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। सुपर कोचिंग से आप तैयारी कर सकते हैं। जैसे आप AE JE civil की तैयारी कर रहे हैं ना, तो सुपर कोचिंग के साथ जुड़ जाइए। छह महीने का आपको जो है तीन हजार सात सौ नौ रुपए में AE JE civil मिल रहा है। इलेक्ट्रिकल में जाएंगे तो इलेक्ट्रिकल का आपको मिल जाएगा। और इसमें आपके सारे एग्जाम जो AE JE लेवल के वो कवर होते हैं, चाहे कोई भी एसएससी का हो, आपका आरवीयूएनएल का हो, यूपी ट्रिपल एससी हो, RRB JE हो, कोई भी एग्जाम जो है आपका AE JE लेवल का है वो यहाँ पर आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। इसमें आपको इंडिया के बेस्ट टीचर और इंस्टीट्यूट आपको पढ़ाएंगे, जैसे वैभव सर हैं, पंकज सर हैं, अंकुर सर हैं, राहुल सर हैं, इन सभी की गाइडेंस में आप पढ़ पाएंगे। डेमो क्लासेस हैं आपके, उसके बाद आपको लाइव क्लासेस मिलेंगे 900 प्लस, जिसमें रिवीजन, डाउट, पीवाईपी शामिल रहेंगे आपके। 1200 सारा मॉक टेस्ट यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। स्पीड एक्यूरेसी के लिए आपको स्टडी नोट्स मिलेंगे यहाँ पर रिवीजन के लिए, और सब कुछ बेहद किफायती दाम में। तीन महीने का तीन हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का है, छह महीने का बावन सौ निन्यानवे रुपए का है, बारह महीने का पैंसठ सौ निन्यानवे रुपए का है और चौबीस महीने का अट्ठानवे सौ निन्यानवे रुपए का है। लेकिन अब इसमें आपको मिलने वाला है अच्छा खासा डिस्काउंट। मेरा कूपन कोड लगाने पर, कूपन कोड है Anurag, A N U R A G, ये कूपन कोड लगाइए आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ये देखिए आपको छह महीने का जो है सिर्फ तीन हजार चार सौ चौंतीस रुपए में, एक साल का चार हजार दो सौ नवासी रुपए में, तीन महीने का पच्चीस सौ निन्यानवे और चौबीस महीने का छह हजार चार सौ चौंतीस रुपए में सुपर कोचिंग मिल रहा है। तो जल्दी से एनरोल करिए, क्योंकि यहाँ पर जो है सिलेक्शन का शंखनाद सेल चल रही है, जहां पर आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल रहा है। तो इस ऑफर का लाभ उठाइए और अपने आने वाले एग्जाम्स की प्रिपरेशन जो है अभी शुरू कर दीजिए। और जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप मॉक टेस्ट लगाइए, टेस्ट सीरीज लगाइए, और टेस्ट सीरीज आपको मिलती है टेस्ट बुक पास के अंदर। यहाँ पर आपको सभी एग्जाम के लिए सत्तर हजार से ज्यादा मॉक टेस्ट मिलते हैं और पास प्रो में आपको मॉक टेस्ट के साथ साथ unlimited pro live test, unlimited practice pro questions, सत्रह हजार से ज्यादा प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको मिलते हैं और अनलिमिटेड री अटेम्प्ट मिलते हैं सभी टेस्ट के लिए। और ये सब कुछ आपको बहुत ही किफायती दाम में मिलता है। आपका एक महीने का पास प्रो जो है वो है तीन सौ निन्यानवे रुपए का, एक साल का पास प्रो आपको मिल रहा है फोर नाइनटी नाइन का और लाइफ टाइम पास प्रो मिल रहा है आपको सिक्स नाइनटी नाइन का। और टेस्ट बुक पास जो है वो भी आपको बेहद किफायती दाम में मिलता है। एक महीने का टेस्ट बुक पास टू फोर्टी नाइन, एक साल का टेस्ट बुक पास जो है वो आपको मिल रहा है टू नाइनटी नाइन का और life time test book pass आपको मिल रहा है फोर नाइनटी नाइन का। अब आपको मिलेगा डिस्काउंट इसमें, अप्लाई कूपन में जाइए, मेरा कूपन लगाइए अनुराग पास।
A N U R A G P A double S, ये कूपन कोड लगाइए, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ये देखिए अनुराग पास कूपन कोड लगाते हैं आपको डिस्काउंट मिल गया है। आपको 269 में ईयरली टेक्स्ट बुक पास और 449 में जो है आपको लाइफ टाइम टेक्स्ट बुक पास मिल रहा है। तो जल्दी से इन ऑफर्स का लाभ उठाइए और अपने आने वाले एग्जाम्स की प्रिपरेशन जो है वो शुरू कर दीजिए, क्योंकि ऐसे मौके दोबारा नहीं आते हैं। RRB JE electrical और सिविल के लिए वैकेंसीज आ चुकी हैं। 9 जून से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे। सिलेबस हमने डिस्कस कर लिया है, अब आपको प्रिपरेशन पर फोकस करके इस एग्जाम को क्रैक करना है। फिलहाल के लिए इस सेशन को हम यहाँ पर खत्म करेंगे, फिर से आपसे मुलाकात होगी। टिल then आप लोग अपनी एग्जाम प्रिपरेशन और अपडेट के लिए सुपर कोचिंग के साथ बने रहिए।